नमस्कार दोस्तो, सिविल इंजिनियरिंग सपोर्ट के एक बहुत ही महात्पुन वीडियो में आपका स्वागत है, मैं हूँ आपका दोस्त इंजिनियर अभी ज्रीक जिंग, दोस्तो अगर आप बहुत ही कम जगा में मात्र 25 फीट बाई 35 फीट में अगर दो बेडरूम का ए और लंबाई की बात कर लेते लगवक 35 फीट अगर है आपके पास दोस्तो, तो ये प्लान विल्कुल आपके लिए होने वाला है, 875 के करीब में दोस्तो ये स्क्वार फीट आ रहा है, दोस्तो आप देख सकते हैं, यहाँ पे सीरी डूम है, सीरी से ही एंटरेंस है, ठीक है और ये L-shape में दोस्तो, हॉल बनाया गया है, तो हॉल को, हॉल प्लस डाइनिंग एरिया, दोनों ही चीजों को दोस्तो यहाँ पे कंबाइन किया गया, इससे जगा की बचत होती है, और डाइनिंग एरिया के पास देखेंगे दोस्तो, एक आपको बालकनी भी देखने को मि पिचन है, और दोनों बेडरूमम में अटेच बाइच बात्रोम दिया गया, इस तरीके से अड़स्ट किया गया दोस्तो, तो एक सिर्फ रूम वाला ही इस्त्माल कर रोगों, दूसरा जो बात्रोम है, उसको हॉल वाला वैक्ति, और बेडरूम वाला वैक्ति दोनों के लि और यह जो bedroom है दोस्तो आप यहाँ देख सकते हैं यह corner पे एक bedroom है ठीक है और यह bedroom वाला व्यक्ति भी दोस्तो इसको जो है वो attach bathroom के तोर पे इस्तमाल कर सकता है तो आपके लिए बहुत सारे options जो है वो इस plan में है जो कि आप अपने अनुसार दोस्तो इसको customize कर सकते हैं अब ब खा देता हूं तो यह दूसरा वाला bedroom है यह bedroom कुछ इस तरीके से है जिक है इसमें एक किरकी है और सामने देखेंगे दोस्तो आपको जो है वो storage box देखने को मिल रहा है दोस्तो storage box देखेंगे तो सिर्फर सिफ पैसेज के उपर में ही बनाया गया और यह है इसका attach bathroom अब पसंद आया तो आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे दोस्तों के सांथ वीडियो को सुसीया रवस्त कीजिए